प्यारे cplo प्रतिभागियों, मैं आपके cplo exam की उत्तर कुंजी लेकर आया हूँ। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। प्यारे प्रतिभागियों, मेरे चैनल navjal education Silarpur को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा कमेंट करें। प्रश्न एक है, इसका उत्तर सी होगा। प्रश्न दो का उत्तर सी होगा। प्रश्न तीन का उत्तर ए होगा। प्रश्न चार का उत्तर ए होगा। प्रश्न पाँच का उत्तर बी होगा। प्रश्न छः का उत्तर बी होगा। प्रश्न सात का उत्तर बी होगा। प्रश्न आठ का उत्तर बी होगा। प्रश्न नौ का उत्तर बी होगा। प्रश्न दस का उत्तर बी होगा। प्रश्न ग्यारह का उत्तर शब्दकोश परिभाषा से संबंधित होता है, उसी प्रकार एटलस मानचित्र से संबंधित होता है। प्रश्न बारह का उत्तर विकल्प ए उत्तर पूर्व होगा। प्रश्न तेरह का विकल्प सी उत्तर होगा। प्रश्न चौदह का विकल्प डी उत्तर होगा। प्रश्न पंद्रह का उत्तर विकल्प बी होगा।
प्रश्न सोलह का उत्तर विकल्प डी होगा। प्रश्न सत्रह का उत्तर विकल्प सी होगा। प्रश्न अठारह का उत्तर विकल्प ए होगा। प्रश्न उन्नीस का उत्तर विकल्प बी होगा। प्रश्न बीस का उत्तर विकल्प डी होगा। प्रश्न इक्कीस का उत्तर विकल्प सी होगा। फ्लेक्सिबल का अपोजिट रिजिड होगा। प्रश्न बाईस, किन का सिमिलर वर्ड विकल्प डी रिलेटिव होगा। प्रश्न तेईस में जो सही स्पेलिंग वाला जो वर्ड है वो पूछना है, इसमें ये विकल्प सी वाला उत्तर होगा। प्रश्न चौबीस में विकल्प सी वाला उत्तर होगा। प्रश्न पच्चीस में विकल्प डी वाला उत्तर होगा। प्रश्न छब्बीस में विकल्प ए वाला उत्तर होगा। प्रश्न सत्ताईस में विकल्प बी वाला उत्तर होगा। प्रश्न अट्ठाईस में विकल्प बी वाला उत्तर होगा। प्रश्न उनतीस में विकल्प बी वाला उत्तर होगा। प्रश्न तीस में विकल्प ए वाला उत्तर होगा। प्रश्न इकतीस में विकल्प डी वाला उत्तर होगा।
प्रश्न बत्तीस में विकल्प सी वाला उत्तर होगा। प्रश्न तैंतीस में ये चेंज द वॉइस का प्रश्न है या क्वेश्चन है, इसमें विकल्प सी वाला उत्तर सही है। प्रश्न चौंतीस में विकल्प ए वाला उत्तर सही है। प्रश्न पैंतीस में विकल्प ए वाला उत्तर सही है। प्रश्न छत्तीस में विकल्प सी वाला उत्तर सही है। प्रश्न सैंतीस में विकल्प बी वाला उत्तर सही है। प्रश्न अड़तीस में विकल्प सी वाला उत्तर सही है। प्रश्न उनतालीस में विकल्प बी वाला उत्तर सही है। प्रश्न चालीस में विकल्प बी वाला उत्तर सही है। प्रश्न इकतालीस में गोदान उपन्यास के रचयिता का नाम बताना है, तो इसमें प्रेमचंद वाला विकल्प हो जाएगा। कबीरदास के गुरु का नाम क्या है, इसमें विकल्प बी स्वामी रामानंद हो जाएगा। प्रश्न तैंतालीस, जिसके हृदय में ममता नहीं वाक्य खंड के लिए एक शब्द निर्मम। प्रश्न चौवालीस, बलिदान आ जाएगा, बलि का अर्थ। प्रश्न पैंतालीस, प्रसाद का अर्थ कृपा होगा। प्रश्न छियालीस, उन्नति का विलोम शब्द अवनति होगा। प्रश्न सैंतालीस, इसमें कौन सा शब्द अकर्मक क्रिया है? पीना अकर्मक क्रिया है, ये तीनों क्रियाएं सकर्मक क्रियाएं हैं। राम ने आम खाया, इस वाक्य में किस कारक के चिन्ह का प्रयोग हुआ है? कर्ता कारक का। प्रश्न उनचास, गांठ का पूरा मुहावरे का अर्थ क्या है? मालदार। शिवालय शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा? शिव जमा में आलय।
प्रश्न इक्यावन, इसमें विकल्प सी वाला अशुद्ध है। प्रश्न बावन, इसमें कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? झाड़ू स्त्रीलिंग है। प्रश्न तिरपन, इसमें कौन सा शब्द बहुवचन है? पाठक गण बहुवचन है। प्रश्न चौवन, इसमें कौन सा शब्द क्रिया है? थकना शब्द क्रिया है। प्रश्न पचपन, इनमें से कौन सा वाक्य शुद्ध है? हमने अपना देश नहीं छोड़ा, ये वाक्य शुद्ध है। प्रश्न छप्पन, इनमें से कौन सा शब्द गुणवाचक विशेषण है? नया। प्रश्न सत्तावन, जिसका कोई शत्रु नहीं जन्मा वाक्य खंड के लिए एक शब्द क्या होगा? अजात शत्रु। प्रश्न अठावन, इनमें से कौन सा शब्द पर्वत का पर्यायवाची शब्द है? पहाड़। शुद्ध शब्द कौन सा है? साक्षात। सुलभ का विलोम दुर्लभ। प्रश्न इकसठ, मोतीलाल नेहरू स्पोर्ट्स स्कूल किस जिले में स्थित है? ये सोनीपत में है। प्रश्न बासठ, बड़खल झील फरीदाबाद में है। प्रश्न तिरसठ, हरियाणा में निम्नलिखित में से कौन सा स्थल किंवदंतियों के अनुसार जहां भगवान श्री कृष्ण ने गीता का उपदेश दिया? ज्योतिसर में। प्रश्न चौसठ, इसमें विकल्प ये वाला सही है। पैंसठ, मध्याह्न भोजन योजना समाज के किस वर्ग को लाभ होना चाहिए? स्कूल जाने वाले बच्चों के लिए। छियासठ रणजी ट्रॉफी खेल किससे संबंधित है? क्रिकेट से है। सड़सठ एशियाई खेलों में भारत ने निम्नलिखित में से किस वर्ष सर्वाधिक पदक जीते? 2023 में। उपयुक्त सभी विकल्प सही हैं। सिक्सटी नाइन सर छोटू राम का वास्तविक नाम क्या था? राम रिछपाल। आपको सदैव समान अवधि के दिन रात कहाँ मिलेंगे? भूमध्य रेखा पर। भारत की कौन सी नदी बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानी जाती है? ब्रह्मपुत्र। प्रश्न बहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सी फिल्म खेल पर आधारित है? दंगल। प्रश्न तिहत्तर, साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? केरल में। चौहत्तर, राजस्थान की राजधानी का नाम जयपुर। पिचहत्तर, वीर बाल दिवस किस सिख गुरु के पुत्रों की शहादत को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है? गुरु गोविंद सिंह। छिहत्तर प्रश्न, किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय पोषक अनाज के रूप में मनाया जाता है? 2023 को। सतहत्तर, निम्नलिखित में से किस महीने में राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार सप्ताह मनाया जाता है? अप्रैल में। प्रश्न अठहत्तर, किस नेता की जयंती को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल।
सेवेंटी नाइन, भारत की सबसे लंबी नदी का नाम क्या है? गंगा। प्रश्न अस्सी, निम्नलिखित में से किसे रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है? काली मिट्टी को। प्रश्न इक्यासी, इक्यासी में विकल्प सी सही होगा। प्रश्न बयासी में विकल्प ए सही होगा। प्रश्न तिरासी में विकल्प बी सही होगा। प्रश्न चौरासी में विकल्प बी सही होगा। प्रश्न पिचासी में विकल्प डी सही होगा। प्रश्न छियासी में विकल्प ए सही होगा। प्रश्न सतासी में विकल्प सी सही होगा। प्रश्न अठासी में विकल्प बी सही होगा। प्रश्न एट नाइन में विकल्प सी सही होगा। प्रश्न नब्बे में विकल्प ए सही होगा। प्रश्न इक्यानवे में विकल्प डी सही होगा। प्रश्न बानवे में विकल्प बी सही होगा। प्रश्न तिरानवे में विकल्प सी सही होगा। प्रश्न चौरानवे में विकल्प ए सही होगा। प्रश्न पचानवे में विकल्प बी सही होगा। प्रश्न छियानवे में विकल्प बी सही होगा। प्रश्न सतानवे में विकल्प ए सही होगा। प्रश्न अठानवे में विकल्प बी सही होगा। प्रश्न निन्यानवे में विकल्प सी सही होगा। प्रश्न सौ में विकल्प डी सही होगा।